हाल ही में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने जजों के खिलाफ झूठी शिकायत करने वाले एक वकील पर चार लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। 25 अक्टूबर 2023 को इस ऐतिहासिक फैसले में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने एक वकील को झूठी शिकायत दर्ज करने और जजेस के खिलाफ लापरवाही के आरोप लगाकर और कोर्ट का अपमान करने के लिए दोषी पाया। केस का टाइटल है श्री पुष्पेंद्र यादव वर्सेस मनोज कुमार श्रीवास्तव केस और इस केस की सुनवाई चीफ जस्टिस रवि मलिमत और जस्टिस विशाल मिश्रा की बेंच कर रही थी। एडवोकेट मनोज कुमार श्रीवास्तव जो कि एक वकील हैं, उनको जजेस के खिलाफ अब्यूजिव लैंग्वेज को यूज़ करने और उनके खिलाफ झूठी शिकायतों को दर्ज करवाने के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई का सामना करना पड़ा। हाईकोर्ट ने कहा कि कंप्लेंट्स में जिस भाषा का यूज़ किया गया है उससे ये पता चलता है कि उन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 के सेक्शन 2सी के प्रोविज़न को अट्रैक्ट किया है, कोर्ट के अधिकार को बदनाम करने और उसका मान सम्मान घटाने की कोशिश की है। वकील ने अपनी शिकायतों में जजेस के खिलाफ पक्षपात करने, भ्रष्टाचार करने और भी कई तरह के गंभीर आरोप लगाए थे। ये आरोप कानून का उल्लंघन करते पाए गए क्योंकि उन्होंने कोर्ट को बदनाम किया और उनके अधिकार को कम किया। हाई कोर्ट ने 1974 में एक केस का हवाला दिया और उस केस का नाम था Baradakant Mishra versus state of Orissa. इस केस में ये कहा गया कि जब कोर्ट या फिर उसके जजेस को बदनाम करने के लिए जानबूझकर झूठी कोशिश की जाती है तो ये हमारी न्यायपालिका और उसके फ्रीडम का दुरुपयोग होता है और लोगों का कानून और जस्टिस से विश्वास उठने का खतरा भी बना रहता है। कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया कि एक वकील होने के नाते वो अपने क्लाइंट के एजेंट ही नहीं थे बल्कि कोर्ट के एक ऑफिसर थे और उनका कर्तव्य था कि वो कोर्ट की मर्यादा को ध्यान में रखें। उल्टा इस केस में वकील ने ही जजेस को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई में पार्टी बनाकर उन पर मुकदमा दायर कर दिया था और कोर्ट में इस तरह की एप्लीकेशन को स्वीकार नहीं किया जा सकता, इसलिए कोर्ट ने उसकी एप्लीकेशन को खारिज किया। फैसले में इस बात पर जोर दिया गया कि एक वकील को अपनी याचिका में अपनी भाषा पर कंट्रोल होना चाहिए और सम्मान और सावधानी के साथ अपनी लैंग्वेज को यूज करके ही कार्रवाई करना चाहिए। इस मामले में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का ये फैसला एक मिसाल के रूप में कायम होता है कि कानूनी पेशे में अपने आचरण को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। एक वकील होने के नाते आप कोर्ट के रिप्रेजेंटेटिव हैं, इसलिए आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप कोर्ट की मर्यादा को बनाए रखें। इसलिए इस केस में वकील को चार अलग-अलग शिकायतों के रिलेशन में अलग-अलग तारीखों वाली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 के सेक्शन 2सी के तहत कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का दोषी पाया गया था। इसीलिए उस वकील पर हर एक शिकायत के लिए एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। इस तरह से उसकी चार शिकायतों के लिए चार लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। भी कहा गया कि इस जुर्माने को उसे एक महीने के भीतर मध्य प्रदेश बार एसोसिएशन में जमा कराना होगा और अगर वो जुर्माना भरने में असफल होता है तो उसे हर एक शिकायत के लिए एक महीने की कैद होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।